हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ravi Aditi classes में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे भारत का सबसे पुराना और भारतीय साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में। फ्रेंड्स, हाल ही में इसकी घोषणा की गई है और यहाँ पे 2024 में किसको किसको दिया गया है हम आज की वीडियो में यहाँ पे इसको डिस्कस करने वाले हैं। मैंने यहाँ पे सारे क्वेश्चंस जो हैं सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। तो फ्रेंड्स, हर एक क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकता है, इसका कौन सा एडिशन है, ये किसको दिया गया है और कितनी धनराशि दी जाती है इस अवार्ड में, और साथ में पहला पुरस्कार किसको दिया गया है, ऐसे हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है। तो सारे क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स, पहले हम इसमें थ्योरी पार्ट को कवर करेंगे, जहां पे हम ज्ञानपीठ अवार्ड से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम एमसीक्यूज की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स, पहले बात कर लेते हैं कि ज्ञानपीठ अवार्ड है क्या। फ्रेंड्स, ज्ञानपीठ अवार्ड ये एक annual literary Indian literary award है जो कि भारतीय ज्ञानपीठ के द्वारा दिया जाता है ऐसे ऑथर्स को जो एक्सेप्शनल कंट्रीब्यूशन करते हैं किस फील्ड में, लिटरेचर के फील्ड में। तो फ्रेंड्स, आपसे एग्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ज्ञानपीठ अवार्ड जो है ये किस फील्ड में दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये दिया जाता है लिटरेचर के फील्ड में। आपको ये पॉइंट यहाँ पे काफ़ी अच्छे से याद रख लेना है। ओके, इसके साथ आगे बढ़ेंगे और देखिए आगे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। It is the India's oldest and highest award given for Indian literature. तो हमने वीडियो के स्टार्टिंग में डिस्कस किया है, ये इंडिया का, भारत का सबसे पुराना और भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। एलिजिबिलिटी क्या होती है इसको अवार्ड को लेने के लिए? तो फ्रेंड्स, ऐसे कोई भी इंडियन सिटीजन जो लिख सकते हैं कोई भी 22 लैंग्वेजेस जो मेंशन है एट्थ शेड्यूल में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, वो इस अवार्ड के लिए एलिजिबल होते हैं। ठीक है, तो जो लैंग्वेजेस हैं 22 लैंग्वेजेस कौन-कौन से हैं, हम आगे जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे। चलिए, तो आपका नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे रहता है फ्रेंड्स, देखिए ज्ञानपीठ अवार्ड के बारे में एक ब्रीफ जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। तो मोस्ट ज्ञानपीठ अवार्ड ये किस लैंग्वेज के लिए दिया गया है? तो फ्रेंड्स, जैसे हमने डिस्कस किया कि जो एट्थ शेड्यूल में जितने भी लैंग्वेजेस है, 22 लैंग्वेजेस, अगर उनमें से कोई भी जो ऑथर है लिख सकते हैं उनको ये अवार्ड दिया जाता है। तो मेजर अवार्ड्स जो है ना ज्ञानपीठ वाले, ये हिंदी लैंग्वेज के लिए दिए गए हैं। इसको कब स्टैब्लिश किया? इसको 1961 में स्टैब्लिश किया गया है। और फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, पहला ज्ञानपीठ अवार्ड ये किसको दिया गया है? ये दिया गया है मलयालम राइटर जी शंकर कुरूप को। कब दिया गया है? 1965 में। फ्रेंड्स, ये स्टार्ट यहाँ पे स्टैब्लिश इसको 1961 में किया गया और पहला अवार्ड जो है 1965 में दिया गया है।
और फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि यहाँ पे jnanpith award को पॉस्थुमसली नहीं दिया जाता, ठीक है, याद रखिएगा पॉस्थुमसली अवार्ड नहीं दिया जाता है। इसके साथ यहाँ पे कितनी यहाँ पे धनराशि यानी कि अवार्ड कितना दिया जाता है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे सम ऑफ 11 लैक्स, ठीक है, अभी फिलहाल जो है 11 लैक्स दिया जाता है। एक साइटेशन दी जाती है और साथ में एक ब्रॉन्ज स्टैचू ऑफ वाग्देवी दिया जाता है। तो फ्रेंड्स जब ये अवार्ड स्टार्ट हुआ था ना, उस टाइम 1 लाख रुपीस दिया जाता था और फिर, अ, 2005 में इसको 7 लाख किया गया और अभी करंट जो है इसको 11 लैक्स दिया जा रहा है। ओके, और देखिए अगला पॉइंट क्या है, the current president of Bharatiya Jnanpith organisation is Pratibha Ray. तो अभी फिलहाल जो भारतीय ज्ञानपीठ संगठन है इसकी अध्यक्ष कौन है, ये है प्रतिभा रे। तो हर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप देख रहे हैं, हर एक क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स आपको हर एक पॉइंट को अच्छे से पढ़ना है और नोट डाउन कर लेना है। देखिए अब बात करेंगे फिफ्टी एट्थ jnanpith award के बारे में। ये किसको दिया गया फ्रेंड्स? अ, 2024 में जो अवार्ड दिया गया है ये 2023 के लिए दिया गया है। एडिशन की बात करें तो 2024 का जो एडिशन है ये फिफ्टी एट्थ एडिशन है। और इस साल फ्रेंड्स, अ, ये दो लोगों को दो लैंग्वेजेस के लिए दिया गया है, एक संस्कृत और एक उर्दू। ध्यान रखिएगा friends, this award will be given for the second time in Sanskrit language and for the fifth time in Urdu. तो सेकेंड टाइम ये संस्कृत लैंग्वेज के लिए दिया जा रहा है और बात करें उर्दू के लिए तो ये फिफ्थ टाइम उर्दू के लिए दिया जा रहा है। विनर कौन है यहाँ पे फिफ्टी एट्थ jnanpith award के? तो फ्रेंड्स जगत गुरु रामभद्राचार्य, इन्हें संस्कृत के लिए दिया गया और गुलजार को उर्दू के लिए दिया गया है, राइट। अब बात कर लेते हैं इन दोनों फेमस पर्सनालिटीज़ के बारे में। फ्रेंड्स बात करते हैं पहले गुलजार साहब के बारे में। इनका जो रियल नेम है वो है संपूर्ण सिंह कालरा, ठीक है। इसके बाद he is famous personality in Hindi cinema and a highly respected Urdu poet. तो काफ़ी फेमस है हिंदी सिनेमा में और हाईली रिस्पेक्टेड उर्दू पोएट हैं। फ्रेंड्स इनको कौन-कौन से अवार्ड दिए गए हैं इनके बारे में देख लीजिए। इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया था उर्दू में 2002 में, पद्म भूषण से इन्हें नवाजा गया है 2004 में, ऑस्कर से भी सम्मानित हुए हैं 2009 में, ग्रैमी अवार्ड्स दिया गया है इन्हें 2010 में और दादा साहेब फाल्के अवार्ड इन्हें 2013 में दिया गया है। He has also won 5 national film awards and many other awards. तो इन्हें 5 नेशनल अवार्ड और बहुत सारे अदर अवार्ड्स भी दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ये सारे अवार्ड्स जो है ना इनके ईयर्स अच्छे से याद रख लेना है, एग्जाम में आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। इंपॉर्टेंट पद्म भूषण और ऑस्कर्स है, ये एग्जाम में आने के काफ़ी चांसेस होते हैं। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं second recipient of jnanpith award Jagat Guru Rambhadracharya. तो फ्रेंड्स इनके बारे में देखिएगा, ये 74 ईयर्स ओल्ड हैं, ओके। इसके साथ ये renowned Hindi, uh, spiritual leader, teacher और ऑथर हैं। बात करें इनके बारे में फ्रेंड्स, ये फाउंडर हैं और हेड हैं तुलसी पीठ के, जो कि चित्रकूट में हैं, और इन्होंने 240 बुक्स और उससे भी ज़्यादा बुक्स और टेक्स्ट को लिखा है। 4 एपिक्स इनमें इंक्लूडेड है।
बात करें इनकी खासियत के बारे में फ्रेंड्स, देखिए despite being blind since the age of two months due to trachoma, Rambhadracharya is multilingual who can speak 22 languages. तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ट्रैकोमा के कारण दो महीने की उम्र में तो उम्र से अंधे होने के बावजूद रामभद्राचार्य एक बहुभाषी हैं जो 22 भाषाएं बोल सकते हैं। वह संस्कृत, हिंदी, अवधी, मैथिली और साथ में यहाँ पे देखिए अवधी भी बोल सकते हैं। राइट, पद्म विभूषण से इन्हें नवाजा गया है 2015 में। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स और देखिए अदर फैक्ट्स जो भी है यहाँ पे इंपॉर्टेंट। फिफ्टी फोर्थ jnanpith award जो कि 2018 में दिया गया है, ये दिया गया था अमिताभ घोष को और ये दिया गया था फर्स्ट टाइम इंग्लिश लैंग्वेज के लिए। फिफ्टी फिफ्थ jnanpith award की बात करें तो फ्रेंड्स 2019 में ये दिया गया था अकितम अच्युतन नंबूदिरी को, जो कि मलयालम राइटर हैं। फिफ्टी सिक्स्थ jnanpith award की बात करें तो ये नीलमणि फूकन को दिया गया था, जो कि असमी राइटर हैं। और फ्रेंड्स लास्ट ईयर यानी कि fifty fifty seventh Jnanpith award जो है 2022 में ये दामोदर माउजो को दिया गया था, जो कि एक कोंकणी राइटर हैं। तो आप देख सकते हैं हमने आपके लिए सारे पिक्चर्स भी इंक्लूड किए हैं। ये है अमिताभ घोष, ये है अंकित अक्कितम अच्युतन नंबूदिरी, ये है नीलमणि फूकन जी और ये है दामोदर माउजो। राइट। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लग रहे हैं, हमारे एफर्ट्स अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, इससे हमारी तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, हमारे एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो आपको कैसी लग रही है हमें अपने जो ओपिनियन है वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है, चलिए अब बढ़ेंगे फ्रेंड्स आगे और डिस्कस करते हैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, एमसीक्यूज की तरफ बढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन है कि Jnanpith award is given for excellence in which field. ठीक है, आपको बताना है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो फ्रेंड्स ये दिया जाता है लिटरेचर के फील्ड में। आपका यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लीजिए। Jnanpith award is an annual Indian literary award presented by Bharatiya Jnanpith to an author for his exceptional contribution in literature. तो जैसे हमने डिस्कस किया, कोई भी एक्सेप्शनल कंट्रीब्यूशन के लिए इन द लिटरेचर फील्ड ये अवार्ड दिया जाता है भाई भारतीय ज्ञानपीठ। अगला क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, in which year was Jnanpith award established. तो ज्ञानपीठ अवार्ड जो है ये कब स्टैब्लिश किया गया है? फ्रेंड्स इसको स्टैब्लिश किया गया है 1961 में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, देखिए who has been honoured with the fifty eighth Jnanpith award, यानी कि इस साल जो 2024 में दिया गया है। फ्रेंड्स ये 2023 का अवार्ड है जो इस साल दिया जा रहा है। ठीक है, तो ये दिया गया है गुलजार को और जगतगुरु रामभद्राचार्य को। तो सुटेबल बोथ इसका आंसर हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स जैसे हमने डिस्कस किया 2023 का अवार्ड ये 2024 में दिया जा रहा है। एडिशन इसका फिफ्टी एथ है और फ्रेंड्स संस्कृत और उर्दू लैंग्वेजेस में ये दिया जा रहा है। और जैसे मैंने आपको बताया संस्कृत लैंग्वेज में ये सेकेंड टाइम और उर्दू लैंग्वेज में ये फिफ्थ टाइम अवार्ड दिया जा रहा है।
Next question, in which year was Jnanpith award given for the first time? तो ज्ञानपीठ अवार्ड पहली बार कब दिया गया था? तो जैसे फ्रेंड्स हमने डिस्कस किया 1961 में इसको स्टैब्लिश किया गया था और 1965 में ये सबसे पहले दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है 1965। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मलयालम राइटर हैं जी शंकर कुरूप, जिन्हें 1965 में ये अवार्ड दिया गया है इनकी पोएट्री कलेक्शन ओताकुजल के लिए, जिसका मीनिंग होता है द बैम्बू फ्लूट, जो पब्लिश हुई थी 1950 में। ठीक है, साथ में देखिएगा Ashapurna Devi was the first woman to receive the Jnanpith award in 1976 for her novel Pratham Pratishruti. देखिए फ्रेंड्स, इन्हें पहली वुमेन जिन्हें दिया गया है ज्ञानपीठ अवार्ड ये है आशापूर्णा देवी, जिन्हें 1976 में इनकी नॉवल प्रथम प्रतिश्रुति के लिए ये अवार्ड दिया गया था। अगला question, what is the prize money of Jnanpith award? तो ज्ञानपीठ अवार्ड में प्राइज मनी कितनी दी जाती है? यहाँ पे 11 लाख दिया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे 11 लाख, एक सिटेशन और साथ में ब्रॉन्ज स्टैचू ऑफ वाग्देवी भी दिया जाता है। तो ये है वो ब्रॉन्ज स्टैचू जो दिया जाता है इस अवार्ड के साथ। फ्रेंड्स इनिशियली अमाउंट यहाँ पे 1 लाख दिया जाता था, फिर इस अमाउंट को चेंज किया गया 2005 में 7 लैक्स कर दिया गया और करंट अमाउंट जो है ये यहाँ पे 11 लाख दिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, who was the first literature to be honoured with Bharatiya Jnanpith award? तो पहला ज्ञानपीठ अवार्ड ये किसको दिया गया था? ये दिया गया था जी शंकर कुरूप को। हमने ऑलरेडी डिस्कस किया फ्रेंड्स, 1961 में ये अवार्ड स्टैब्लिश किया गया और 1965 में जी शंकर कुरूप जो कि एक मलयालम राइटर हैं, इन्हें ये अवार्ड दिया गया था। तो अगेन सेम यहाँ पे पॉइंट्स लिखा है, 1965 में जी शंकर कुरूप जो कि मलयालम पोएट हैं, इनकी पोएट्री कलेक्शन ओताकुजल के लिए ये अवार्ड दिया गया था। और फ्रेंड्स ओताकुजल का मीनिंग यहाँ पे द बैम्बू फ्लूट है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, who is the first women to be honoured with Bharatiya Jnanpith award? तो फ्रेंड्स भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित होने वाली प्रथम महिला कौन थी? ये थी Ashapurna Devi. Option number B इसका राइट आंसर है। देखिए फ्रेंड्स बंगाली राइटर हैं आशापूर्णा देवी, जिन्हें 1976 में यह अवार्ड दिया गया और ये पहली वुमेन बन गई जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजा गया है। और फ्रेंड्स इनकी नॉवल जो है ये पब्लिश हुई थी 1964 में, जिसका नाम था प्रथम प्रतिश्रुति। आप देख सकते हैं ये इनकी नॉवल थी, राइट। अगला question, who was the first Hindi literature to be honoured with Bharatiya Jnanpith award? ध्यान रखिएगा यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है पहले हिंदी लिटरेरियर कौन थे जिन्हें भारतीय ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था। तो इसका राइट आंसर है friends option number C, Sumitra Nandan Pant. देखिए बात करें इनके बारे में तो फ्रेंड्स पहले हिंदी लिटरेरियर जो थे सुमित्रा नंदन पंत, इन्हें 1968 में यह अवार्ड दिया गया था इनकी वर्क चिदम्बरा के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, who was the first English literature to be honoured with Bharatiya Jnanpith award. तो देखिए फ्रेंड्स, आपको बताना है पहले हिंदी लिटरेरियर कौन थे जिन्हें ये अवार्ड दिया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Amitav Ghosh. हमने ऑलरेडी इसके बारे में आपको बताया था। देखिए फ्रेंड्स, 2018 में इनकी बुक द शैडो लाइंस के लिए ये अवार्ड इन्हें दिया गया था और ये पहले इंग्लिश राइटर बन गए जिन्हें ये अवार्ड दिया गया है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन रहेगा, the prestigious Jnanpith award given for outstanding achievements in literature is given for how many languages. तो जो प्रेस्टीजियस ज्ञानपीठ अवार्ड है जो लिटरेचर के फील्ड में दिया जाता है, ये कितने लैंग्वेजेस के लिए दिया जाता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे 23 लैंग्वेजेस के लिए ये अवार्ड दिया जाता है। 22 जो एट्थ शेड्यूल में है और एक है जो इंग्लिश लैंग्वेज है। डिटेल में डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स इस क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पे देखिए, the highest, this is the highest literary award of India, ये आपको पता है, हमने काफ़ी बार डिस्कस किया। It is given annually by Jnanpith Trust, a non profit organisation established by Bharatiya Jnanpith. तो फ्रेंड्स ये एक एनुअल अवार्ड है जो कि दिया जाता है ज्ञानपीठ ट्रस्ट के द्वारा और जो कि एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसको भारतीय ज्ञानपीठ ने स्टैब्लिश किया है। और देखिए, this award is given in 22 languages of eighth schedule plus English for the outstanding contribution in literature. तो आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया। तो कौन कौन से लैंग्वेजेस हैं एट्थ शेड्यूल में, उसको भी एक बार जस्ट देख लेते हैं। देखिए, असमीज है, नेक्स्ट बंगाली है, गुजराती है, हिंदी है, कन्नड़ा है, कश्मीरी है, कोंकणी है, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल और साथ में यहाँ पे तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोगरी। तो ये 22 लैंग्वेजेस हैं जो एट्थ शेड्यूल में इंक्लूडेड हैं। ओके, तो फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन बनता है, who among the following gives the Jnanpith award. तो आपको बताना है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार को कौन देते हैं इनमें से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारतीय ज्ञानपीठ। ठीक है, भारतीय ज्ञानपीठ ये अवार्ड को देते हैं। तो फ्रेंड्स ये हो गए आपके सारे important questions related to Jnanpith award. मैंने आपके लिए हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी आपके बन सकते हैं स्टैटिक से, करंट अफेयर से, सब कुछ यहाँ पे कवर किया है जो भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ओके, अब आता है आपका टेस्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। तो आपका पहला क्वेश्चन है, who has been honoured with fifty eighth Jnanpith award. तो फ्रेंड्स फिफ्टी एट्थ ज्ञानपीठ अवार्ड यानी कि जो 2023 का है बट इस साल दिया गया है, ये किसको दिया गया है आप हमें कमेंट करके बताएं। एक और क्वेश्चन है, which edition of Jnanpith award was given in 2024। तो 2024 में कौन सा एडिशन दिया गया है ज्ञानपीठ अवार्ड का, ये भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।
साथ में फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगी हमारे पीडीएफ वेबसाइट के बारे में। देखिए ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे आपको Ravi Sir की जो जीके और Current Affairs की पीडीएफ होती है, इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में अवेलेबल की गई है। तो आपको यहाँ से जाके आप इस वेबसाइट से जाके आप उनको बाय कर सकते हैं। देखिए आपको यहाँ पे Polity और इस तरीके से हर एक टॉपिक से जो है पीडीएफ्स मिल जाएंगे। और यहाँ पे आपको ईयरली जो पीडीएफ है 2023 current affairs का, ये भी आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल किया गया है। साथ में फ्रेंड्स हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है जिसका नाम है Ravi Study IQ GK। यहाँ पे जाके आप, ये आपको इजीली प्ले स्टोर में मिल जाएगा। यहाँ पे जाके आप डेली क्विजेस को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो I hope आपको सब कुछ क्लियर है। तो ऑल राइट फ्रेंड्स, ये हमारा आज का लास्ट स्लाइड है। I hope आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you, have a nice day and wish you all the best.